जब जिंदगी में बुरा वक्त आता है तो हर तरफ अंधकार और नेगेटिविटी हमें घेर लेती है। इनसिक्योरिटी और आशंकाएं हमारे दिल और दिमाग पर हावी हो जाती हैं। ऐसे वक्त में हम अपने अस्तित्व को लेकर असुरक्षित महसूस करने लगते हैं और यह असुरक्षा हमारे विचारों और फैसलों पर गहरा असर डालती है। इस वीडियो में मैं आपको दो महत्वपूर्ण बातें बताने वाला हूं जो आपको तब याद रखनी है जब आपकी जिंदगी का बुरा वक्त चल रहा हो। जिंदगी में ऐसे पल अक्सर आते हैं जब हमें लगता है कि सब कुछ थम गया है या जीवन में आगे बढ़ने का रास्ता बंद हो गया है। लेकिन इस मुश्किल घड़ी में इन दो बातों को याद रखना आपको मजबूती और साहस देगा ताकि आप इस बुरे वक्त से बाहर निकल सकें। बात नंबर एक, हर मुश्किल वक्त के पीछे एक सीख छुपी हुई होती है। यह बात हमें यह बताता है कि जीवन में आने वाली हर चुनौती या कठिनाई हमें कुछ सिखाने के लिए आती है। भले ही वह कठिन समय हमें तत्काल नुकसानदायक लगे या हमें दुखी करे, परंतु वह हमारे अनुभवों को समृद्ध बनाता है और हमें भविष्य में मजबूत और समझदार बनाता है। तो चलिए इस बात को एक कहानी से समझते हैं। एक छोटे से गांव का लड़का था जो हमेशा अपने जीवन में सफलता प्राप्त करने की आकांक्षा रखता था। उसने कड़ी मेहनत की और बड़े शहर जाकर एक बड़ी नौकरी पाई। पहले कुछ साल बहुत अच्छे गुजरे, लेकिन फिर अचानक उसकी कंपनी ने आर्थिक मंदी का सामना किया और नंदन की नौकरी चली गई। नंदन के लिए यह समय बहुत कठिन था। वह दिन रात इस चिंता में डूबा रहता कि अब क्या होगा। नौकरी खोने के बाद उसके आत्मविश्वास में कमी आ गई और वह खुद को असफल मानने लगा। कई महीनों तक नंदन ने नई नौकरी के लिए प्रयास किया, लेकिन हर बार असफलता का सामना करना पड़ा। यह समय उसके लिए बहुत मुश्किल था। एक दिन नंदन ने अपने गांव लौटने का फैसला किया। गांव पहुंचकर वह अपने दादाजी से मिला। दादाजी ने उसकी हालत देखी और उसे समझाया, बेटा, जीवन में कठिनाइयां आती हैं, लेकिन हर मुश्किल समय तुम्हें कुछ न कुछ सिखाने के लिए आता है। यह समझो कि तुम्हारी असफलता तुम्हें कुछ सिखाने के लिए है। नंदन ने सोचा और महसूस किया कि नौकरी जाने से उसे धैर्य, संयम और नई चीजें सीखने की प्रेरणा मिली। उसने गांव में रहते हुए अपने पुराने हुनर को निखारने का फैसला किया। उसने खेती और पशुपालन के नए तरीके सीखे और कुछ महीनों में उसका छोटा व्यवसाय खूब सफल हुआ। नंदन ने सीखा कि हर कठिन समय हमें हमारी ताकत और कमजोरी के बारे में सिखाने के लिए आता है।
बात नंबर दो, हर अंधेरे के बाद उजाला जरूर आता है। यह बात हमें यह समझने में मदद करता है कि कठिन समय हमेशा के लिए नहीं रहता। चाहे कितनी भी बड़ी समस्या या चुनौती क्यों न हो, वह समय एक दिन बीत जाता है और उसके बाद जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं। यह विचार हमें जीवन में धैर्य और विश्वास रखने की सीख देता है, खासकर तब जब हम सबसे ज्यादा निराश होते हैं। इस बात को एक कहानी से समझते हैं। एक मेहनती और होशियार लड़का था जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था। उसकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही थी, लेकिन अंतिम वर्ष में उसकी मां की अचानक तबीयत खराब हो गई। रवि को अपनी पढ़ाई छोड़कर मां की देखभाल करनी पड़ी। घर की आर्थिक स्थिति भी कमजोर हो गई और रवि को नौकरी करने का फैसला करना पड़ा। रवि के लिए यह समय बहुत अंधकारमय था। उसकी पढ़ाई छूट गई थी और घर के हालात भी दिन ब दिन बिगड़ रहे थे। रवि ने कई बार सोचा कि उसका भविष्य बर्बाद हो गया है। वह निराश होकर हर दिन संघर्ष कर रहा था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं छोड़ी। रवि ने दिन रात काम किया और अपनी मां का इलाज करवाया। कुछ समय बाद उसकी मां ठीक हो गई और उसकी स्थिति भी धीरे धीरे सुधरने लगी। जब उसकी मां ठीक हुई, तब रवि ने फिर से अपनी पढ़ाई शुरू की। उसने कड़ी मेहनत की और अपनी डिग्री पूरी की। आज रवि एक सफल इंजीनियर है और उसने अपनी मेहनत और धैर्य से अपनी जिंदगी में उजाला लाया है। तो दोस्तों, जब जिंदगी में बुरा वक्त आता है तो हमें सिर्फ एक चीज याद रखनी है, वक्त बदलता है। जितनी भी मुश्किलें हों, वे स्थायी नहीं होती। हमें धैर्य और संयम से काम लेना है और अपनी सोच को सकारात्मक बनाए रखना है। आपके पास जो चुनौतियां हैं वो आपको मजबूत बनाने के लिए हैं, तो खुद पर विश्वास रखें। बुरा वक्त एक शिक्षक की तरह होता है जो हमें जीवन के असली मायने समझाता है। याद रखें, अंधेरा चाहे जितना गहरा हो, एक नई सुबह का इंतजार हमेशा रहता है।